नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। देखिए आज थोड़ा सा मैं आपको बता दूं कि प्रॉब्लम कुछ हुई थी, टेक्निकल प्रॉब्लम और कुछ कारणों से मैं क्लास नहीं दे पा रहा था ज्योग्राफी और हिस्ट्री का। तो देखिए आपको आज बत्तीसवां क्लास है ज्योग्राफी का और हिस्ट्री का भी आज आज क्लास आएगा आपको तीन बजे। तो दोनों ही क्लास देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये देखिए लगभग सिलेबस समाप्त हो चुका है, बत्तीसवां दिन है और पैंतीस दिन तक ये क्लास चलेगा, मतलब पैंतीसवें दिन तक ये समाप्त हो जाएगा सिलेबस। तो क्यूज़ को देखिएगा, उसके बाद समाप्त हो जाने का मतलब ये नहीं कि हम लोगों से दूरी हो जाएगी। आपके लिए जीके का एक सेक्शन आएगा जिसमें आपकी हिस्ट्री, ज्योग्राफी और पॉलिटी और इकोनॉमिक्स से रिलेटेड क्वेश्चन होंगे आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू के लिए। जितने भी क्वेश्चन होंगे हम लेकर आएंगे पर डे आपके लिए, ठीक है, बारह बजे। पर ये अभी नहीं, मैं आपको बता दूं कि अभी नहीं, ये, ये जो है जीके का सेक्शन आएगा जिसमें ये सारी चीज़ें इंक्लूड रहेगी। आपको एक बार में ही बहुत सारे क्वेश्चन मिलेंगे वहाँ पे। पर यहाँ पे जितने क्वेश्चन अभी आ रहे हैं ज्योग्राफी से चैप्टर वाइज हो रहे हैं, इन सबको देखिए। अभी आज चैप्टर है जनजाति और जनसंख्या का, तो ये इससे हम रिलेटेड जो पहला पार्ट लेके आए हैं वो जनसंख्या से रिलेटेड होगा। दो हज़ार ग्यारह के जनगणना के अनुसार कितने सारे जो रेट हैं, वो बर्थ रेट हो गया या एजुकेशन रेट हो गया, इन सब के बारे में स्टेप बाय स्टेप बताएंगे आपको। उसके अलावा जी हाँ दोस्तों, उसके अलावा अब हम आप लोग आपको पीडीएफ इसका प्रोवाइड करते हैं टेलीग्राम पे। तो टेलीग्राम एक एप्लीकेशन है, उसको डाउनलोड कीजिए मोबाइल पे, और डाउनलोड करने के बाद education key86 को वहाँ ज्वाइन कर लीजिए। ज्वाइन करने का आपको फ़ायदा क्या होगा कि हर वीडियो का जो पीडीएफ है हम आप तक शेयर करते हैं किस माध्यम से, तो टेलीग्राम के माध्यम से। और चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन को दबा के, ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक जा सके। दोस्तों पर डे सुबह के जो है ये बारह बजे की क्लास रहेगी आपको जीके का, ठीक है, ये याद रखिएगा। ये आपको वीडियो ज्योग्राफी का भी मिलेगा तो ये अभी बारह बजे मिलेगा, ठीक है। और जो हिस्ट्री का क्लास होगा वो शाम को तीन बजे आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा। तो दोनों वीडियो को देखिएगा और उसके बाद जैसे ये दोनों कोर्स खत्म होता है, पैंतीसवें दिन दोनों का कोर्स लगभग समाप्त हो जाएगा, ठीक है। तो हम लोग एक सेक्शन लेकर आएंगे, बारह बजे का रहेगा वो क्लास आपका, वो भी ठीक है, जिसमें कि जीके के सारे क्वेश्चन होंगे, चाहे वो पॉलिटी से हो, हिस्ट्री से हो, ज्योग्राफी, पर ये चैप्टर वाइज ही कराए जाएंगे आपको, ठीक है। तो एग्जाम से पहले सारा सिलेबस भी समाप्त होगा आपका और सारी चीज़ें भी होंगी, ठीक है। और एक क्लास शुरू किया जाएगा आपको शाम में, वो होगा साइंस का, ठीक है। तो साइंस का क्लास अभी हम लोग रेडी कर रहे हैं, तो उसके लिए थोड़ा सा अभी टाइम लगेगा, पर आप लोगों को जल्द से जल्द वो मिल सके इसका हम कोशिश कर रहे हैं। चलिए अब शुरुआत करते हैं आज के पहले क्वेश्चन से। ये क्वेश्चन देखिए जितने भी हैं सब दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार हैं। तो यहाँ पे क्वेश्चन को थोड़ा सा पढ़िएगा, समझिएगा, क्योंकि ये क्वेश्चन आए हुए हैं एग्जाम में और पूछे भी जाएंगे, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है कि सर्वोच्च साक्षरता दर यानी कि हाईएस्ट लिटरेसी रेट क्या है इंडिया का, वो बताना है किस स्टेट का है। तो देखिए इन चार में से बताना है। ऐसे तो अगर आप लोगों को पता होना चाहिए कि केरल का सबसे ज़्यादा हाईएस्ट रेट है साक्षरता का, कितना, तो ग्यारह, ये है आपका 94%, ठीक है, 94% कब का है, तो 2011 का जनगणना के अनुसार। उसके बाद जो है वो है मिजोरम, दूसरे नंबर पे अगर देखा जाए तो। पर यहाँ पे स्टेट की बात की जाए तो ध्यान देखिए दो चीज़ें हैं यहाँ पे। अगर ये आपसे पूछे कि केंद्र शासित प्रदेशों में और राज्यों में मिला के दूसरे नंबर पे कौन है, तो लक्षद्वीप है, ठीक है, लक्षद्वीप है, ये आपका एक स्टेट है जो कि केंद्र शासित प्रदेश आता है, ठीक है, तो इसका है 92%। बट अगर यहाँ पे सिर्फ पूछा गया है क्वेश्चन में कि राज्यों में, तो यहाँ पे आंसर आपका डी होगा, मिजोरम। ये इसका कितना है तो इसको नोट कर लीजिएगा, इसका है दोस्तों 91.58, ठीक है, लगभग लक्षद्वीप के बराबर ये, पर अभी ये स्टेट के मामलों में, ठीक है। इसके बाद तीसरे नंबर पे है गोवा स्टेट के मामले में, ठीक है, वो है 88.77% और उसके बाद है त्रिपुरा, ठीक है। देखिए तो यहाँ पे 87.22% है। अब देखिए कारण क्या है यहाँ के लिटरेसी रेट होने का, जनसंख्या ही बहुत कम है, ठीक है। तो जनसंख्या जहाँ कम होगी, पॉपुलेशन कम होगा, लोग साक्षरता के ऊपर विश्वास करेंगे, साक्षर बनेंगे, कम लोग रहेंगे, ज़्यादा पढ़ेंगे, ठीक है। पर जैसे स्टेट की हम बात कर लें, अगला क्वेश्चन है कि इनमें से सबसे कम साक्षरता, तो देखिए जनसंख्या जिस स्टेट की ज़्यादा होगी वहाँ पर साक्षरता ऑटोमेटिक कम होगा। कुछ सरकारों की भी प्रॉब्लम होती है, तो वो बिहार में कुछ सरकारों की प्रॉब्लम रही है पुराने, ठीक है, जिसके चलते यहाँ साक्षरता रेट जो है सबसे कम रहा है, तो किसका, तो बिहार का। ये क्वेश्चन नंबर टू का आंसर है। इसका कितना है लिटरेसी रेट आपको पता है, तो इसका लिटरेसी रेट है मात्र 61%, ठीक है। अगर हम न्यूनतम न्यूनतम की बात कर रहे हैं तो ठीक है, सबसे कम, सबसे कम साक्षरता। इसके बाद है राजस्थान का, ठीक है, यहाँ पे 66 पॉइंट समथिंग कुछ है, ठीक है। और उसके बाद हम तीसरी बात कर लें तो तीसरा है दोस्तों अरुणाचल प्रदेश का, याद रखिएगा उसका भी 66 पॉइंट समथिंग है, 66.10 है आई थिंक, है ठीक है, अरुणाचल प्रदेश का, ये याद रखिएगा। उसके बाद अगर हम बात कर लें चौथे नंबर पे तो वो है झारखंड का, ठीक है। तो झारखंड बिहार उस समय एक ही था, इसे 2011 में जो जनगणना हुई थी उसके बाद भी इसका लिटरेसी रेट बढ़ा नहीं है, पर अब जो 2021 में होगा उसमें शायद ये बढ़कर सामने आए। इसका भी 66.10 समथिंग समथिंग कुछ है ऐसा, ठीक है। पर याद रखिएगा ये तीनों स्टेट है, राजस्थान, अरुणाचल प्रदेश और झारखंड, ये तीनों का लिटरेसी रेट बिहार से थोड़ा सा ऊपर है, ठीक है। पर यहाँ पे सबसे कम किसका है, तो बिहार का, याद रखिए पूरे स्टेट में, भारत में। अगला क्वेश्चन है कि भारत में निम्नलिखित राज्यों में से किस राज्य में जन्म दर, देखिए मैं सारा निचोड़ लेकर चलता हूँ पूरे एक चैप्टर का, यहाँ से कोई क्वेश्चन आपका छूट ही नहीं सकता है। और अगर इतना क्वेश्चन करके गए तो ये क्वेश्चन का आंसर सारे करके आओगे अगर इस चैप्टर से आता है तो, ठीक है। तो अब एक चैप्टर में लगभग समझो कि 20 से 40 क्वेश्चन आ जा रहे हैं आपके, तो आपके लिए कितनी अच्छी बात है, ठीक है। तो यहाँ पे जन्म रेट यानी कि बर्थ रेट पूछा जा रहा है, और ये पूछा जा रहा है न्यूनतम, ठीक है, मैक्सिमम नहीं पूछा जा रहा है। तो सबसे न्यूनतम जो रेट है, बर्थ रेट है, वो केरल का। याद रखिएगा, ये क्वेश्चन आया हुआ है आपके एग्जाम में भी, ठीक है। तो <clears throat> जो केरल है इज़ द आंसर, ठीक है। ये पूछा गया 2016 में एग्जाम में पूछा गया है क्वेश्चन। अब देखिए केरल में कितना है बर्थ रेट, तो 15% का है, ठीक है। उसके बाद अगर हम सेकंड की बात कर लें तो पश्चिम बंगाल का ये कितना है, तो 16% का है, ठीक है, पश्चिम बंगाल में। उसके बाद तीसरा हम बात कर लें तो वो बिहार का है, ठीक है, तो ये 27% है, ओके। और जो चौथे भी बात करें तो वो उत्तर प्रदेश का है, वो है आ, मतलब हम यहाँ पे बात कर रहे हैं इन चारों स्टेट में, तो इसका बता दे रहे हैं तो ये सत्ताईस दशमलव एट रेट का है, ठीक है। इन चारों का मैंने बता दिया, इसको नोट कर लीजिएगा। सबसे जो कम है पूरे इंडिया में वो है पंद्रह परसेंट इसी का, ठीक है। पर इन चारों का आप लोगों को नोट करना इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे जितना भी ऑप्शन है मैंने बता दिया है यहाँ पे, इसको नोट कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन कि स्वर्ण चतुर्भुज मार्ग नेटवर्क, ये स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना का नाम आप लोगों ने सुना होगा। ये क्या करता था, स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना जो था इसमें क्या होता था, तो ये एक ऐसी योजना थी जो कि चार महानगर है हमारे देश में, कौन कौन से, मुंबई, चेन्नई, दिल्ली और एक और कौन सा है, जल्दी नाम बताइए, कोलकाता, ठीक है। तो ये चारों नाम जो है, ये चारों नाम, ये चारों नाम महा महाशहरों के नाम हैं यहाँ पे। तो ये महाशहर जो हैं, ठीक है, ये चारों जुड़े हुए हैं स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना से। पर इसमें एक ऐसा सिटी का नाम है जो कि इनके रास्ते में नहीं आता है, ठीक है। तो ये है डी चंडीगढ़, ठीक है। यहाँ पे क्वेश्चन देखिए नहीं बोल रहा है, और टीसीएस का पैटर्न कहता है कि ऐसे क्वेश्चन हम बनाएंगे, और ऐसे क्वेश्चन 2016 में पूछे गए हैं आपके एनटीपीसी में भी, ठीक है। तो यहाँ से ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बनता है आने के लिए। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर कर सकते हैं तो जल्दी से नीचे कमेंट कीजिए कि ग्रीन रेल कॉरिडोर, ये बहुत अभी हाल का न्यूज़ है, ठीक है। तो ये ग्रीन रेल कॉरिडोर शुरू किया गया है, चलिए ऑप्शन बताइए, कर्नाटक, महाराष्ट्र में, हिमाचल में या तमिलनाडु में। चलिए फटाफट आंसर कर सकते हैं इसका, तो नीचे कीजिएगा तमिलनाडु में, नोट कर लीजिएगा, आंसर है डी, ठीक है। और एक चीज़ और बता दें कि राष्ट्रीय राजमार्गों के विकास के लिए जो स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना थी वो किसके द्वारा शुरू की गई थी, ये क्वेश्चन आया हुआ है आपके एग्जाम में, ठीक है। तो जो लास्ट वाला क्वेश्चन था ये ध्यान दीजिएगा, चौथा में मैंने बताना भूल गया, यहाँ पे एक चीज़ नोट कर लीजिए, ये किसके द्वारा शुरू की गई परियोजना थी, तो अटल बिहारी वाजपेयी, ठीक है, जो कि अब नहीं रहे हमारे बीच। तो अटल बिहारी वाजपेयी के समय ये परियोजना शुरू की गई थी, ठीक है। और ये कब हुई थी शुरू, तो 2001 में। तो इतना सारा डेटा यहाँ से लिख लीजिएगा, याद कर लीजिएगा, आ सकता है एग्जाम में, ठीक है। अब यहाँ पे आंसर होगा डी आपका तमिलनाडु। ग्रीन रेल कॉरिडोर जो है वो कहाँ पे है, तो देश का जो प्रथम ग्रीन रेल कॉरिडोर बना है वो तमिलनाडु में बनाया गया है, और ये 114 किलोमीटर, देखिए इन सबसे हट के क्वेश्चन कुछ नहीं पूछ सकता है, इसलिए ध्यान से सुनिए और ध्यान से आंसर दीजिए। ये कहाँ से कहाँ तक जोड़ती है राजमार्ग, ठीक है, तो ये जोड़ती है दोस्तों रामेश्वरम से, ठीक है, रामेश्वरम से कहाँ तक, तो मदुरई तक, मदुरई तक ये जोड़ती है। और यह रेल लाइन जो है ये जीरो टॉलरेंस डिस्चार्ज यानी कि टॉयलेट की गंदगी से भी मुक्त है। तो जीरो टॉलरेंस जो है चार्ज, यानी कि यहाँ पे गंदगी एक भी आपको देखने को नहीं मिलेगी, इतना साफ सफाई है, ठीक है। तो ये रेल मार्ग है दोस्तों, ठीक है, मैंने ग्रीन रे, रेल कॉरिडोर है, नाम से ही समझ में आ रहा है, ठीक है। तो ये कहाँ है, तमिलनाडु में, 114 किलोमीटर है। और ये कहाँ से कहाँ तक है, तो रामेश्वरम से मदुरई तक, ठीक है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि भारत निम्नलिखित में से किस देश में चाबहार बंदरगाह बना है, बन, बना रहा है? तो ये चाबहार, चाबहार, चाबहार जो है बंदरगाह बना रहा है किस देश में? इराक, ओमान, ईरान या अफगानिस्तान? तो आंसर है यहाँ पे सी, ईरान के साथ, ठीक है। तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आपका बन सकता है एग्जाम में, ठीक है। याद रखिएगा कि चाब, चाबहार बंदरगाह को ईरान के सिस्तान में, ठीक है, ईरान के सिस्तान में और बलूचिस्तान, बलूचिस्तान आपको पता है पाकिस्तान में है, ठीक है, बलूचिस्तान, ठीक है, याद रखिएगा, नाम नोट करिए, ठीक है, बलूचिस्तान में विकसित किया जा रहा है इसका। और ये 23 मई को, 23 मई 2016 को इसकी परियोजना शुरू की गई है, जो कि भारत और ईरान और अफगानिस्तान के बीच एक बंदरगाह को लेकर समझौता हुआ है। तो ठीक है, तो ये समझौता ये ईरान और अफगानिस्तान के साथ दोनों के साथ हुआ है, पर ये सिस्तान जो है चाबहार जो सिस्तान में बनाया जा रहा है, ये कहाँ है, तो ईरान में है, ठीक है, चाबहार बंदरगाह, नोट कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन, भारत का सबसे व्यस्त अंतर्राष्ट्रीय बंदरगाह कौन सा है? देखिए इससे रिलेटेड और भी क्वेश्चन मैं बताऊंगा अभी, तो नोट कीजिएगा। पर एक क्वेश्चन मैं आपसे इस इसका आंसर देने से पहले आपसे क्वेश्चन पूछूंगा कि भारत में लिंगानुपात यानी कि जो मेल और फीमेल का रेशियो है उसकी जनगणना जो है उसकी गणना कैसे की जाती है? याद रखिएगा ये 2000 आपको ग्यारह में जनगणना की गई थी, ठीक है, तो वो किस बेस पे की गई थी, उसका कुछ जितना देखिए उसका कुछ कैसे फार्मूला होता है, ठीक है, इसके अनुसार ये जनगणना की जाती है। क्या होता है, तो जो रेशियो होता है, ठीक है, आपका रेशियो होता है वो क्या होता है, तो स्त्रियों का संख्या, ठीक है, मान लीजिए फीमेल के जितना नंबर ऑफ फीमेल्स हैं अपॉन नंबर ऑफ मेल, ठीक है, इंटू थाउजेंड, यानी कि पर हज़ार पे ये काउंट होता है, ओके, जनगणना। तो याद रखिएगा, ये क्वेश्चन पूछा गया है एग्जाम में भी आपके, ये सूत्र यहाँ से, ठीक है। और यहाँ से ये तो मैं बता दिया आपको कि कारण क्या है कि ये चैप्टर है जनसंख्या और जनजातियों का, तो क्वेश्चन आपको जानना जरूरी है, ओके। तो भारत का सबसे अंतर्राष्ट्रीय बंदरगाह कौन सा है? तो आंसर है ए, मुंबई, सबसे व्यस्त बंदरगाह, ठीक है, याद रखिएगा आंसर है क्या, मुंबई, क्योंकि ये इंटरनेशनल है, ठीक है। यहाँ पे जितने भी सारी चीज़ें हैं आपको इंटरनेशनली यहाँ पे व्यापार होता है। और यहाँ पे कौन से स्टेट से आते हैं लोग, तो पश्चिमी तट पर ये स्थित है ये भारत के, और यह एक प्राकृतिक पोताश्रय और देश का सबसे बड़ा पतन भी माना जाता है, देश का सबसे बड़ा पतन भी माना जाता है। यानी कि एक तो यहाँ से एंट्री भी होती है पश्चिमी घाटों से, किसके, तो बाहर देशों की, और यहाँ सबसे बड़ा एक बिजनेस कॉरिडोर है जिसे हम लोग मुंबई में देखते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, भारत की जनसंख्या में ऋणात्मक वृद्धि दर किस दशक में दर्ज की गई थी? भारत की जनसंख्या में ऋणात्मक वृद्धि दर किस दशक में दर्ज की गई थी? तो ऋणात्मक यानी कि निगेटिव ग्रोथ जो है वो दर्ज की गई थी सन 1911 से 21 के बीच में, ठीक है। अब ये क्वेश्चन जो है आपका एग्जाम में आ सकता है, तो डेफिनेटली इसको नोट कीजिएगा। और इसका आंसर है दोस्तों सन 1911 से लेकर 1921 के बीच में। देखिए इसमें इसलिए था कि जो इसमें बर्थ रेट जो था उस समय का, ठीक है, बर्थ रेट जो था वो सबसे निम्न अपने स्तर पे था, और सब डेथ जो डेथ रेट था, डेथ रेट था ये सबसे अपने उच्चतम पावदान पे था उस समय, इसलिए ये आपका, अ, सबसे कम मतलब माना जाता उस साल को, 11 और 21 को भारत का। चलिए, बर्थ रेट इज मेजर्ड, ये देखिए क्वेश्चन पूछ लिया गया है और यहाँ पे सीजीएल 2008 में ये क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। तो जन्म दर कैसे मापी जाती है? तो जन्म दर मापने का एक होता है तरीका दोस्तों कि हजार की संख्या होती है, अर्थात 1000 संख्या में कितने बच्चे जन्म का रेट होगा उनका, जैसे जैसे जन्म दर में गिरावट होगी वैसे वैसे वो 0 से लेके 4 वर्ष के जो वर्ग होगा आयु का, ठीक है, वो कम होती है। तो ये एक काउंटिंग है, तरीका है इनका मापने का। यहाँ पे आंसर बी होगा, हज़ार पे काउंटिंग होता है, ठीक है, हज़ार आबादी पर ये काउंटिंग होता है, ठीक है, याद रखिएगा। एक वर्ष में जितना भी, अ, जन्म संख्या है वो बच्चों का बर्थ रेट है वो प्रति हज़ार संख्या पर काउंट किया जाता है।
क्वेश्चन नंबर टेन, इनमें से निम्नलिखित राज्यों में से अधिकतम लिंगानुपात किसका है? ये अभी मैंने आपको आंसर बताया, यहाँ पे सबसे अधिकतम है दोस्तों केरल का, ठीक है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और ये कैसे काउंट किया जाता है आपको, तो स्त्रियों की संख्या अपॉन पुरुषों की संख्या इंटू थाउजेंड, ठीक है, याद रखिएगा। क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है और ये क्वेश्चन पूछा भी गया है एग्जाम में, ठीक है ना दोस्तों। तो अभी जो है 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में सर्वाधिक लिंगानुपात केरल राज्य का है और केरल राज्य में लिंगानुपात एक हज़ार चौरासी है, ठीक है। भारत का लिंगानुपात कितना है, तो भारत का है दोस्तों नौ सौ तैंतालीस, ठीक है। तो नौ तो नौ सौ तैंतालीस क्या है, तो स्त्रियों की संख्या बताता है हज़ार में, ठीक है, और ये स्त्रियों की संख्या बताता है हज़ार में, ठीक है। तो ये लिंगानुपात है, सबसे हाईएस्ट लिंगानुपात किसका है, तो केरल का है, याद रखिएगा। क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम में और ये 2008 के ऑडिटर वाले एग्जाम में पूछा गया है प्रश्न। क्वेश्चन नंबर 11, 2011 की जनगणना क्या है, कौन सी है? तो आंसर नोट कीजिएगा, ये भारत की दो हज़ार पंद्रहवीं जनगणना है, 2011 की जनगणना, ठीक है, भारत की आज़ादी के बाद। ये क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम में दोस्तों, ठीक है। तो ये क्वेश्चन को लिख लीजिएगा क्योंकि 1872 में इसकी शुरुआत की गई थी। प्रथम जनगणना कब हुई थी, तो 1872 ईस्वी में। अब वहाँ से काउंट कर लीजिए, ये पंद्रहवीं जनगणना है जो कि 2011 की मानी जाती है। और ये किसने शुरू की थी, ये भी नाम रखिएगा, लॉर्ड रिपन, याद रहेगा, ठीक है। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। ये जो अंग्रेजी वाइसराय थे लॉर्ड मेयो थे और उस समय इक्यासी में है ना, 1981 में लॉर्ड रिपन ने इस काल को प्रत्येक 10 साल पे काउंट करने के लिए एक व्यवस्था बनाई थी। तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में आ सकता है, ठीक है। और अभी भारत की जनसंख्या लगभग कितनी है, तो 121 अरब, जो कि बहुत ही ज़्यादा है, ठीक है। ये 2011 की जनगणना के अनुसार है, अभी तो बहुत 130 लगभग हो चुका होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत में आबादी की जन, जन, जनगणना कब की जाती है? भारत में आबादी की जनगणना हर 10 साल पे की जाती है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 13 है कि भारत में न्यूनतम आबादी वाला राज्य, न्यूनतम यानी कि सबसे कम आबादी वाला राज्य कौन है? तो आंसर है बी, सिक्किम। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये क्वेश्चन पूछा गया है एग्जाम में और ऑप्शन यही सारे थे चारों के चारों। तो आंसर अगर ये ऑप्शन आता है आपका तो सिक्किम है आंसर, ठीक है, सबसे कम आबादी वाला राज्य। ओके, याद रहेगा ये क्वेश्चन आपको। ये कब का है, तो सब सारा का सारा जो है 2011 के जनगणना के अनुसार ही बताया जा रहा है आपको, तो याद रखिएगा, ठीक है। और इसके बाद जैसे हम देखें जन न्यूनतम जनसंख्या वाले राज्यों का क्रमशः जो है वो कुछ ऐसा है। पहला पर सिक्किम है, याद रखिएगा। दूसरा जो है वो मिजोरम है, मिजोरम है। और तीसरा कौन है? तो अरुणाचल प्रदेश है, अरुणाचल प्रदेश है, ओके। और चौथा कौन है? तो गोवा है। और पांचवा कौन है? तो नागालैंड है। तो ये कुछ इस तरह से इसका सिनारियो है। ये पाँच छह राज्यों का याद रखिएगा जो कि जनगणना के अनुसार न्यूनतम आबादी वाला क्षेत्र है। 2011 की अंतिम जनगणना का परिणाम के अनुसार भारत में जनसंख्या का घनत्व, तो घनत्व पूछे अगर आपसे, भारत की जनसंख्या का घनत्व पूछे आपसे, तो आंसर कीजिएगा डी तीन सौ बिरासी। नोट कर लीजिएगा, आंसर है दोस्तों तीन सौ बिरासी। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है दोस्तों, एग्जाम में पूछा जा सकता है आपसे, ठीक है ना। तो यहाँ पे एक चीज़ और लिखिएगा, 2011 के अनुसार जो तीन सौ बिरासी है पर व्यक्ति किलोमीटर, यानी कि हर एक किलोमीटर पे आपको तीन सौ बिरासी लोग मिलेंगे, ठीक है, हर एक किलोमीटर पे जनसंख्या में, ठीक है। और सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व दिल्ली का है, ठीक है। दिल्ली एक बहुत ही बड़ा केंद्र शासित प्रदेश है, वो भी सबसे कम घनत्व वाला जो देश है वो है अरुणाचल प्रदेश, ठीक है, अरुणाचल प्रदेश याद रखिएगा। ये लिखते रहिए आप लोग, ये सत्रह है इसका शायद आई थिंक, ठीक है। और अधिक जनसंख्या घनत्व के अनुसार राज्यों का क्रम जो है, अधिक जनसंख्या, ठीक है, अब मैं बात बोल रहा हूँ अधिक जनसंख्या घनत्व के अनुसार राज्यों का क्रम जो है वो सबसे है पहले पे बिहार का, ठीक है, कितना है तो ग्यारह सौ छः। और पश्चिम बंगाल का कितना है, उसके बाद पश्चिम बंगाल का है दोस्तों यहाँ पे आपको दस सौ अट्ठाईस, ठीक है, पर किलोमीटर व्यक्ति बता रहा हूँ मैं। केरल कितना है तो नोट कीजिएगा छः आठ सौ साठ का है। तो ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी होंगी, ठीक है। उत्तर प्रदेश का एक जान लीजिए क्योंकि इंपॉर्टेंट है, आठ सौ उनतीस, ये यूपी का है, ठीक है। कम जनसंख्या के घनत्व के अनुसार जो है अब नोट कीजिए, ये अधिक जनसंख्या की घनत्व, ठीक है, पर कम जनसंख्या का नोट कर लीजिए, ये मैं बोल रहा हूँ आप नो, नोट कर लीजिएगा। अनुसार जो है सबसे पहले है अरुणाचल प्रदेश, जो कि मैंने अभी बताया आपको सत्रह है इसका, ठीक है। और उसके बाद है अंडमान निकोबार, अंडमान, ठीक है, और ये है छत्तीस का शायद, ठीक है, छियालीस है, याद रखिएगा। और मिजोरम बावन है। ये क्या बता रहा हूँ आपको पता है ना, ये सबसे कम घनत्व वाले जनसंख्या का स्टेट का है और ये सबसे अधिक जनसंख्या वाले घनत्व वाले स्टेट हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन याद रहेगा, यहाँ से चारों पांचों यहाँ से लिख लीजिएगा, इसको नोट कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, जनगणना 2011 के अनुसार देश में सबसे अधिक घनत्व निम्नलिखित में से किसे दर्ज किया गया है? तो आंसर कीजिएगा ये दिल्ली, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, सबसे अधिक घनत्व दिल्ली का है। ये क्वेश्चन पूछा गया है आपके सीजीएल में और एलडीसी में पूछा गया है। कितना है जनसंख्या यहाँ पे सबसे, तो तेरह ग्यारह लाख तीन सौ बीस किलोमीटर स्क्वायर का है जनसंख्या के घनत्व का। और केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली के बाद चंडीगढ़ का स्थान आता है। केंद्र शासित प्रदेशों में दिल्ली के बाद किसका आता है? तो चंडीगढ़ का, ये भी याद रखिएगा। कितना है? तो ये आपका दस हज़ार कुछ है, इसका मैं डाटा नहीं दे पाऊंगा यहाँ पे, पर दस हज़ार कुछ है, याद रखिएगा, ठीक है। और अगर केंद्र शासित प्रदेश को देखें तो उसके बाद पुडुचेरी है, दमन एंड द्वीप है, लक्षद्वीप है, दादरा नगर हवेली है और लास्ट में अंडमान का है सबसे कम में। पर यहाँ सबसे अधिक घनत्व वाले में जो दर्ज किया गया है राज्यों में, केंद्र शासित प्रदेशों में, वो दिल्ली है, ग्यारह हज़ार, ग्यारह हज़ार तीन सौ बीस। मैंने ग्यारह लाख बोला क्या, ये नोट करिए, ग्यारह हज़ार तीन सौ बीस किलोमीटर स्क्वायर का है। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, जनगणना के अनुसार ग्यारह के जनगणना अनुसार भारत में किस राज्य का जनसंख्या सबसे कम है? तो ये आंसर मैंने अभी शायद बताया आपको सारी चीज़ें। आंसर डी है सिक्किम, सबसे कम जनसंख्या वाला स्टेट है ये। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, इसके ग्यारह के अनुसार अंतिम परिमाणों के अनुसार भारत में बाल का लिंगानुपात, यानी कि जो बच्चे हैं उनका लिंगानुपात आपको बताना है कि हर थाउजेंड पे कितना है। तो ये नौ सौ चौदह है दोस्तों, नोट कर लीजिएगा, आंसर है डी नौ सौ चौदह है। कितने में? तो हज़ार में। ये गर्ल्स की संख्या होती है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर एटीन, ग्यारह के अनुसार यहाँ पे सर्वाधिक घनी आबादी वाला राज्य, घनी आबादी वाला राज्य मैंने अभी बताया आपको उत्तर प्रदेश है, ठीक है, इस ऑप्शन में। पर ऐसे अगर देखिएगा तो बिहार है, अगर घनी आबादी का घनत्व पूछेगा तो, ठीक है, सबसे ज़्यादा आबादी है यानी कि उत्तर प्रदेश की है, ठीक है, याद रखिएगा। और जैसे घनत्व पूछता है तो घनत्व मतलब क्या कि जितना क्षेत्रफल है उसके अनुसार वहाँ पे लोग कैसे हैं, कितने ज़्यादा हैं, ठीक है, वो बताता है। पर उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल बहुत बड़ा है, ठीक है, बिहार से, तो यहाँ पे दो हज़ार ग्यारह के अनुसार जो है सबसे घनी आबादी वाला जो स्टेट है यहाँ पे ऑप्शन में उत्तर प्रदेश है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, भारत में सबसे कम जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है? तो मैंने अभी थोड़ी देर पहले इसका आंसर बताया, सारी चीज़ें मैं पहले डिस्क्राइब कर चुका हूँ, तो वैसे क्वेश्चन आपको बनेंगे ही बनेंगे। तो आंसर नोट कीजिएगा, यहाँ पे आंसर है इट्स अ डी सिक्किम, ठीक है, याद रहेगा। और साक्षरता दिवस, साक्षरता जो है चीज़ें मैंने बताई है आपको कि लिटरेसी कैसे कैसे है इन पांचों छः स्टेट की, वो भी क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम में। खासी गारो जातियाँ, अब देखिए जनजातीय से क्वेश्चन शुरू हो चुका है, तो इससे रिलेटेड कल से क्वेश्चन हम लेकर आएंगे। आज जनसंख्या के ऊपर मैंने जितने क्वेश्चन दिए हैं बीस, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट थे आपके लिए एग्जाम के लिए। यहाँ पे खासी गारो, खासी और गारो जातियाँ जो है मुख्यतः पाई जाती हैं दोस्तों मेघालय में, याद कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है और ये क्वेश्चन आपका एग्जाम में पूछा जा सकता है।
ठीक है, तो अगर आप लोग यहाँ पे जितने भी क्वेश्चन दिए हैं, अगर इसका आंसर में से कितने आंसर आप लोगों ने सही किए हैं तो वो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कर लीजिएगा कि कितने आपके सही हुए हैं। ठीक है, देखिए गारो और खासी जो है दोनों जनजातियाँ हैं, पहाड़ी जनजातियाँ हैं, इन्हीं पहाड़ियों के नाम पर इनका जनजाति का नाम रखा गया है। ठीक है, तो अब क्वेश्चन कल से जनजातियों के ऊपर आएगा। जनसंख्या देख लिया, लिंगानुपात देख लिया, तो ये सारे क्वेश्चन पूछे गए थे एग्जाम में। अब जो कल क्वेश्चन रहेगा, क्वेश्चन नंबर मतलब जो तैंतीसवें दिन में, वो जनजातियों से रहेगा, तो उस वीडियो को भी देखना इंपॉर्टेंट है, जरूर देखिएगा। ओके, आज के लिए इतना ही था। हमारे साथ जुड़े रहें, बने रहें, इसका बहुत बहुत धन्यवाद। और वीडियो को लाइक कीजिए ना कीजिए कोई दिक्कत नहीं है, पर शेयर कीजिए उन दोस्तों के फ्रेंड्स जितने हैं आपके जो कि दूर दराज के गांव में हैं और इसकी तैयारी कर रहे हैं, उनको बोलिए कि ग्रुप्स में ये डिस्कशन करें आपस में बैठ के क्वेश्चन सारे, तो क्वेश्चन याद भी होंगे। लिखने से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है पढ़ना, और पढ़ के लिखिएगा तो डेफिनेटली हमेशा के लिए याद रहेगा आंसर। चलिए बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा अपना।